Welcome to GNB HONS CLASSES। आज की इस वीडियो के अंदर हम gluconeogenesis के बारे में देखेंगे। जैसे कि आपको पता होगा, ग्लूको का मतलब है कि ग्लूकोज, न्यू का मतलब है कि न्यू, आप याद रखिए। और जब भी जेनेसिस वर्ड आएगा उसका मतलब है कि फॉर्मेशन। बायोलॉजी में लाइसिस का मतलब है कि ब्रेकडाउन, याद रखिए, एंड जेनेसिस का मतलब होता है कि फॉर्मेशन। तो ग्लूकोज न्यूली फॉर्म होगा, ग्लूकोज फॉर्मेशन होगा, तो कहाँ से फॉर्म हो रहा है? कुछ नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स से। कार्बोहाइड्रेट से तो ग्लूकोज बनता है, हम पॉलीसैकेराइड टूटने के बाद ग्लूकोज बनता है, ये तो हमको पता है। लेकिन यहाँ पे हम बात करेंगे कुछ नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स, जैसे कि अमीनो एसिड्स हो गया, जैसे कि लैक्टेट हो गया, है ना, ग्लिसरेट हो गया। तो यहाँ से आपको ग्लूकोज बनाना है। तो ग्लूकोज अपने ग्लाइकोलिसिस शायद सब लोग पढ़े होंगे। ग्लाइकोलिसिस में हम क्या करते हैं, ग्लूकोज को तोड़ते हैं, ठीक है ना। जैसे अपने बचपन में पढ़ेंगे ग्लूकोज, ग्लूकोज से glucose six phosphate, glucose fructose six phosphate. Ultimately यदि, अ, मतलब कि एरोबिक रेस्पिरेशन से आपको पायरुवेट मिल रहा था, याद है तो, ठीक है, पायरुवेट मिल रहा था। ये ग्लाइकोलिसिस की कौन सी, कितना स्टेप्स था, टेन स्टेप्स प्रोसेस था ग्लाइकोलिसिस में। हम क्या करेंगे, अभी हम बात करेंगे जो नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स होते हैं, जितने भी नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स होते हैं वो क्या करेंगे, पहले पायरुवेट को कन्वर्ट हो जाएँगे, फिर वापस क्या होगा, पायरुवेट ग्लूकोज को कन्वर्ट होगा। तो अल्टीमेटली आप ऐसे भी कह सकते हो कि gluconeogenesis reverse process of glycolysis भी एक तरीके के रिवर्स प्रोसेस ऑफ ग्लाइकोलिसिस होता है, ठीक है। थोड़ा आइडिया आ गया तो मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। देखिए, so gluconeogenesis formation of the glucose from non carbohydrate source. तो इन एनिमल के केस में gluconeogenesis कहाँ पे होता है, एक तो लीवर सेल्स में होता है, दूसरा किडनी सेल्स में होता है। सबसे ज़्यादा होता है लीवर सेल्स में, 85 से 90%, सिर्फ 5% के आसपास होता है किडनी में। और किडनी में कब होगा, जब प्रोलॉन्ग स्टार्वेशन, आपने कई दिनों से खाना नहीं खा रहे हो, स्टार्वेशन में की है, तो उस टाइम पे होता है, या मेटाबॉलिक एसिडोसिस के टाइम पे होता है, ठीक है। लेकिन प्लांट एंड, uh, माइक्रोब्स के ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के केस में ग्लूकोजिनोसिस सारे सेल्स में होता है, हमारे बॉडी के अंदर सारे सेल्स में नहीं होता है। ज़्यादातर यदि ऑप्शन में आपको आएगा तो आप लीवर लगाओगे, यदि लीवर एंड किडनी ऑप्शन ऐसे है तो लीवर किडनी लगाना है, ठीक है। अच्छा, तो ये तो हो गया gluconeogenesis के इंट्रोडक्शन लिखोगे। तो उनकी सबस्ट्रेट कौन है, मतलब कि कहाँ से आपको ग्लूकोज बनाना है। नॉन कार्बोहाइड्रेट तो हमने बताया, सबस्ट्रेट कौन है। पहला सबस्ट्रेट होता है ग्लाइकोलिटिक प्रोडक्ट, यानी कि जो ग्लाइकोलिसिस हो रहा था, हमने यहाँ पे बात किए थे ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोलिसिस के एंड प्रोडक्ट आपको क्या मिला, पायरुवेट मिला। यदि ग्लाइकोलिसिस अनएरोबिक होगा, यानी कि ऑक्सीजन की एब्सेंस में होगा, तो आपको लैक्टिक एसिड्स मिलता है, पता है तो आपको, तो लैक्टिक एसिड्स मिलता है। तो देखिए पायरुवेट हो गया जो कि एरोबिक ऑक्सीडेशन जो ग्लाइकोलिसिस में, हम्म, रिजल्ट मिलता है उनका, ठीक है ना, प्रोडक्ट लैक्टेट हो गया, इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन यदि होगा, ग्लिसरल्स हो गया, तो ये होता है। यहाँ से भी आपको ग्लू-, आप ग्लूकोज बना सकते हो, पायरुवेट से भी आप ग्लूकोज बना सकते हो, लैक्टेट से भी, ठीक है।
साइट्रिक एसिड साइकिल यानी कि जो क्रेब साइकिल्स होता है उनके इंटरमीडिएट एक प्रोडक्ट है ऑक्सैलो एसिटेट। ऑक्सैलो एसिटेट क्या होगा, पायरुवेट को कन्वर्ट हो जाएगा, फिर पायरुवेट ग्लूकोज को कन्वर्ट हो जाएगा। जितने भी अमीनो एसिड्स आप देख रहे हो हमारे बॉडी के अंदर लगभग 300 से ज़्यादा अमीनो एसिड्स होता है, लेकिन प्रोटीन बनाने में सिर्फ 20 अमीनो एसिड्स यूज होता है। वो सारे amino acid except lysine and leucine, ये दोनों अमीनो एसिड्स को छोड़ने के बाद बाकी जितने भी अमीनो एसिड्स रहेंगे वो भी ग्लूकोज बना सकते हैं, ठीक है। अच्छा, तो हमारे बॉडी के अंदर एक्चुअली जो फैटी एसिड्स होता है, हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड प्लांट जो होते हैं फैटी एसिड्स में भी ग्लूकोज बना देते हैं, लेकिन एनिमल के पास वो कैपेसिटी नहीं है, वो फैटी एसिड से ग्लूकोज बना पाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं लाइसिन एंड ल्यूसिन्स भी उनकी जो इंटर मतलब कि एंड प्रोडक्ट है वो इस तरीके से एसिटाइल कोएंजाइम से, तो इसलिए वो भी ग्लूकोज नहीं बना पाता है। तो जितने भी हमने सबस्ट्रेट देखा, ये ग्लाइकोलाइटिक प्रोडक्ट की लैक्टेट, पायरुवेट या ग्लिसरॉल हो गया, या तो ऑक्सैलो एसिटेट या तो कोई अमीनो एसिड्स हो गया, तो वो अल्टीमेटली क्या करेंगे, मतलब कि पायरुवेट को कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है ना। लैक्टेट जैसे पायरुवेट को कन्वर्ट हो गया, ग्लिसरल, ग्लिसरल यहाँ पे आप देख सकते हो, ग्लिसरल, ग्लिसरल थ्री फॉस्फेट को कन्वर्ट हो जाएगा, glycerol three phosphate dihydroxy acetone phosphate धाप, ठीक है ना, डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट को कन्वर्ट हो जाएगा, वो फिर ग्लिसरल थ्री फॉस्फेट को कन्वर्ट हो जाएगा, फिर वो ग्लूकोज को कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। सो ऑक्सैलो एसिटेट फॉस्फोइनॉल पायरुवेट को कन्वर्ट हो जाएगा, फिर ये ग्लूकोज को कन्वर्ट हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं ऑल दिस सबस्ट्रेटेड जो कि पायरुवेट को कन्वर्ट होंगे, पायरुवेट से आपका ग्लूकोज बनेगा। तो पायरुवेट से ग्लूकोज बनने की जो स्टेप्स है, देखिए पायरुवेट सबसे पहले ऑक्सैलो एसिटेट को कन्वर्ट होगा, oxalo acetate, oxalo acetate phosphoenol pyruvate को कन्वर्ट होगा, पेप फॉस्फोइनॉल पायरुवेट, ठीक है ना। फॉस्फोइनॉल पायरुवेट जब रहेगा तो आप इसे देख सकते हो, ठीक है ना, pyruvate, pyruvate, phosphoenol pyruvate. तो पायरुवेट से जब फॉस्फोइनॉल पायरुवेट हो रहा है तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिएक्शंस ऊपर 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 ऐसे ऐसे चलता चला जाएगा, अल्टीमेटली आपको ग्लूकोज मिलेगा एंड प्रोडक्ट में, ठीक है। अच्छा, यदि हमने थोड़ा सा ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस को देखेंगे, ग्लाइकोलिसिस में जो रेड कलर में जो आरो मार्क दे रखा है वो ग्लाइकोलिसिस के लिए, यहाँ पर स्टेप 1, स्टेप 3 एंड स्टेप 10, वो ये प्रोसेस जो होता है ये इरिवर्सिबल प्रोसेस। तो ग्लाइकोलिसिस की इस इरिवर्सिबल प्रोसेस में मतलब कि एंजाइम एक ही दिशा में काम करेगा, तो इसलिए हम क्या करेंगे, ग्लाइकोलिसिस में जो एंजाइम्स यूज हो रहा है इसमें अलग-अलग एंजाइम्स यूज होगा। समझ में आए ना बातें? अच्छा ठीक है। सो अब हम देखेंगे कि जो gluconeogenesis होते हैं, जैसे कि हमने बताया कि उनके सारे जो रहेगा प्रिकर्सर्स वो नॉन कार्बोहाइड्रेट्स रहेगा और all non carbohydrate precursors pyruvate pyruvate को कन्वर्ट होना है, ठीक है ना। थ्री इरिवर्सिबल स्टेप्स, जैसे हमने स्टेप वन देखा ग्लाइकोलिसिस के स्टेप्स वन से रहेगा कन्वर्जन ऑफ ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, ठीक है ना, glucose to glucose six phosphate, इसमें एंजाइम इस्तेमाल हो रहा है हेक्सोकाइनेज, ठीक है। एंड थर्ड ग्लाइकोलिसिस की थर्ड स्टेप्स जो होता है फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट से फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट बनता है, यहाँ पे एंजाइम्स यूज होता है फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज पी एफ के, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो लास्ट स्टेप्स होता है phosphoenol pyruvate to pyruvate, pyruvate kinase enzymes यहाँ पे यूज हो रहा है, ठीक है। अच्छा, हमको क्या करना है, इस तीनों एंजाइम्स को रिप्लेस करना है। जब भी अपने चीज़ों लिखोगे बस वही एंजाइम्स को फोकस करोगे तो काम हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो ग्लाइकोलिसिस की जो स्टेप्स देखेंगे हम, मतलब कि बड़ी दो चीज़ों में देखेंगे। पहला स्टेप्स क्या होता है, देखिए हमको पायरुवेट, क्योंकि मैंने बताया ना अमीनो एसिड्स हो गया या लैक्टेट हो गया या जो भी चीज़ें हैं, जितने भी सबस्ट्रेट आपने देखा नॉन कार्बोहाइड्रेट जैसे सारे पायरुवेट को हो रहा है। तो पहला स्टेप्स आपका रहेगा कि आप पायरुवेट से फॉस्फोएनोल पायरुवेट आपको बनाना है, पहला स्टेप्स ये। दूसरा स्टेप्स है ये जो चीज़ें बनेगा फॉस्फोएनोल पायरुवेट से कैसे हम ग्लूकोज बनाएंगे। तो यहाँ पे एक स्टेप्स है लेकिन दो एंजाइम्स इन्वॉल्व हो रहा है, ठीक है। अच्छे से ध्यान दीजिए, यहाँ पे स्टेप्स एक है, पायरुवेट से आपको सिर्फ फॉस्फोएनोल पायरुवेट बनाना है लेकिन दो एंजाइम्स यूज हो रहा है। यहाँ पर स्टेप्स क्या है, मतलब कि एक बार फॉस्फोएनोल पायरुवेट बनने के बाद आपको ग्लूकोज बनाना है, लेकिन यहाँ पे दो रिवर्सिबल स्टेप्स आ रहा है ना, ये यहाँ वाला है ना, यहाँ पे फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट से फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट बनाना है, फिर फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट को आपको ग्लूकोज बनाना है। तो यहाँ पे एक अलग एंजाइम्स फॉस्फेटेज यूज होगा फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज की बदल में, ठीक है ना, और यहाँ पे फॉस्फेटेज यूज होगा instead of the hexokinase. Clear हुआ आपको बातें, ठीक है। तो आइए मैं आपको पहले बताती हूँ कि क्या-क्या चीज़ें हमको मतलब कि समझना है। तो पहला स्टेप है कि फॉस्फोइनोल पायरुवेट से हमको पायरुवेट बनाना है, जैसे कि ग्लाइकोलिसिस की एंड प्रोडक्ट क्या होता है, पायरुवेट होता है। पायरुवेट क्या होगा, when when convert pyruvate phosphoenol pyruvate to pyruvate then we need two enzymes. वो एंजाइम्स की नाम होता है, एक होता है पायरुवेट कार्बोक्सिलेज, उसको पीसी याद रखिए, दूसरा होता है फॉस्फोएनोल पायरुवेट कार्बोक्सीकाइनेज, पेप सीके। यहाँ पे पीसी एंड पेप सीके याद रखिए, पायरुवेट कार्बोक्सीकाइनेज। <clears throat> तो क्या होगा देखिए, तो जब हम देखेंगे सबसे पहले जो पायरुवेट होता है वो माइटो साइटो, आपको पता होगा सेल है, सेल में इसे साइटोप्लाज्म्स रहता है, ठीक है ना। मान लीजिए न्यूक्लियस है, यहाँ पे आपको माइटोकॉन्ड्रिया देखने को मिलेगा। ग्लाइकोलिसिस जब होता है साइटोसोल में होता है, ठीक है ना।
ग्लाइकोलाइसिस की एंड प्रोडक्ट पायरुवेट होता है, वो पायरुवेट क्या करेगा, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एंट्री लेगा, ठीक है। अच्छा, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एंट्री लेने, लेने के बाद that will converted into the oxalo acetic acid, ठीक है ना, ऑक्सालो एसिटेट हम जिसको बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, तो क्यों माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर पायरुवेट काइन, अ, कार्बोक्सिलेज एंजाइम्स जो होता है पाया जाता है, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे और एक चीज़ होता है, कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जिनकी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर पेप्सी के फॉस्फोइनोल पायरुवेट, अ, ठीक है ना, पेप्सी के एंजाइम्स जो होता है पाया जाता है। सभी ऑर्गेनिजम्स की माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर पेप्सी के, तो पेप्स के समझ में आ रहा है तो फॉस्फोइनोल पायरुवेट कार्बोक्सी काइनेज, इस एंजाइम्स की मैं नाम बोल रही हूँ, ठीक है ना। वही एंजाइम्स सभी में प्रेजेंट होगा ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। आ, तो इसलिए जिसके पास प्रेजेंस रहता है माइटोकॉन्ड्रिया में, यहाँ पे क्या होगा, कार्बो, ऑक्सालो एसिटेट जो होता है पेप को कन्वर्ट हो जाएगा, फॉस्फोइनोल पायरुवेट को कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं जिनमें जिस जिसकी बॉडी के अंदर क्या है, उनके साइटोसोल में पेप्सी के पाया जाता है, ठीक है ना, पेप्सी के एंजाइम्स पाया जाता है। तो उस केस में क्या होगा, ऑक्सालो एसिटेट जो होता है ये मालेट को पहले कन्वर्ट होगा, एंड क्यों, क्योंकि ऑक्सालो एसिटेट डायरेक्टली माइटोकॉन्ड्रिया को क्रॉस नहीं कर पाएगा, तो इसलिए मालेट को कन्वर्ट हो जाएगा, मालेट साइटोप्लाज्म्स को आ जाएगा। अगेन मालेट ऑक्सालो एसिटेट को कन्वर्ट होगा, ऑक्सालो एसिटेट पेप्सी के की प्रेजेंस में फॉस्फोइनोल पायरुवेट को कन्वर्ट हो जाएगा, और एक बार फॉस्फोइनोल पायरुवेट बन जाएगा तो उसके बाद ग्लूकोज बनाना आसान है, समझ में आया ना। तो ये चीज़ होता है। तो यदि दो रास्ता है, यदि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी पेप बन रहा है डायरेक्टली पीसी एंड पेप सी के प्रेजेंट है तो बन जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि पेप सी के प्रेजेंट नहीं है तो ऑक्सालो एसिटेट को मालेट को कन्वर्ट होगा होना पड़ेगा, मालेट जो है क्रॉस करेगा माइटोकॉन्ड्रिया एंड साइटोप्लाज्म में वापस मालेट ऑक्सालो एसिटेट को कन्वर्ट होगा, पेप्सी के, की प्रेजेंस में पेप को कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, पेप से कैसे ग्लूकोज बनेगा। यहाँ पे दो स्टेप्स ग्लाइकोलिसिस के जो दो इरिवर्सिबल स्टेप्स इन्वॉल्व रहा है, fructose one six bis phosphate to fructose six phosphate, ठीक है। ड्यूरिंग ग्लाइकोलिसिस एंजाइम फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज जो था वो रिक्वायर्ड था, बट यहाँ पे हम जो एंजाइम्स यूज करेंगे that is the citrate enzymes use होगा। साइट्रेट एंजाइम जो होता है स्टिमुलेट करता है बिस फॉस्फेट एक्टिविटी को, कि साइट्रेट एंजाइम्स की प्रेजेंस में फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट से फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट बन जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, तो यहाँ पे याद रखिए यदि fructose two six bis phosphate present है या एएमपी, जैसे एटीपी आप पढ़ते हो ना, एडेनोसाइन मोनोफॉस्फेट, एएमपी याद रखिए प्रेजेंट है, तो ये रिएक्शन नहीं हो पाएगा। इसको हम इनहिबिटर कहते हैं। कभी-कभी ऐसे पूछा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कभी-कभी एमसीक्यू के दौरान पूछा जाता है, ये उन स्टेप्स की इनहिबिटर होता है। तो यदि मान लीजिए इनहिबिटर प्रेजेंट नहीं है तो आराम से काम हो जाएगा। फिर उसके बाद आपका बात आता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से ग्लूकोज बनना, ठीक है।
तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट की मतलब क्या है, ग्लूकोज की सिक्स्थ कार्बन। जैसे आपको पता होगा ग्लूकोज जो होता है, ग्लूकोज में आपका कितना पाया जाता है कार्बन, सी सिक्स हम बोलते हैं ना, C six H twelve O six, तो सिक्स कार्बन रहता है, सिक्स कार्बन में फॉस्फेट जुड़ा है तो इसलिए हम क्या बोलते हैं ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हेक्सोकाइनेज एंजाइम्स क्या कर रहा था, ग्लूकोज को ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट कर रहा था। हम क्या करेंगे, फॉस्फेटेज एंजाइम्स ऐड कर देंगे जो कि क्या करेगा, सिक्स पोजीशन से फॉस्फेट को रिमूव कर देगा। तो एक बार फॉस्फेट रिमूव हो जाएगा तो ये ग्लूकोज को कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये है पूरा का पूरा आपकी gluconeogenesis प्रोसेस, मतलब कि किस प्रकार के डिफरेंट डिफरेंट, अ, जो, अ, पाथवे है यानी कि सबस्ट्रेट है, जैसे हमने लैक्टेट देखा, ग्लिसरॉल देखा, हमने अमीनो एसिड्स देखा, ऑक्सैलो एसिड देखा, वो सारे के सारे पायरुवेट को कन्वर्ट होंगे। पायरुवेट फिर आपका फॉस्फोएनॉल पायरुवेट को कन्वर्ट होगा, मतलब कि पायरुवेट एंट्री करेगा माइटोकॉन्ड्रिया को, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये ऑक्सैलो एसिटिक एसिटेट को कन्वर्ट होगा। ऑक्सैलो एसिटेट जो होता है पेप्सी के एंजाइम्स की, अ, प्रेजेंस में फॉस्फोएनॉल पायरुवेट को कन्वर्ट हो जाएगा यदि पेप्सी के एंजाइम्स माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट है। यदि पेप्सी के एंजाइम्स माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट नहीं है देन ऑक्सैलो एसिटेट आपकी मालेट को कन्वर्ट होगा, मालेट माइटोकॉन्ड्रिया को क्रॉस छोड़ के साइटोप्लाज्म्स को आ जाएगा। ऑक्सैलो एसिटेट माइटोकॉन्ड्रिया की जो मेम्ब्रेन होता है ना उसको क्रॉस नहीं कर पा रहा है, इसलिए हम उसको मालेट को कन्वर्ट करवाता है। फिर वो मालेट साइटोप्लाज्म को आने के बाद वापस ऑक्सैलो एसिटेट को कन्वर्ट होगा, ऑक्सैलो एसिटेट पेप्सी के, की प्रेजेंस में तो फॉस्फोइनॉल पायरुवेट को कन्वर्ट हो जाएगा। एक बार फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बन गया तो उसमें जो उसके बाद जितने रिएक्शन है वो तो रिवर्सल था वो चलेगा, लेकिन जो ग्लाइकोलिसिस की स्टेप थ्री मैंने बताई थी फ्रुक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट जो बीस फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट साइट्रेट की प्रेजेंस में होगा। यहाँ पर फॉस्फेटेज एंजाइम्स एक फॉस्फेट को रिमूव कर देगा तो आपका ग्लूकोज बन जाएगा। सो ये पूरा का पूरा तो आपको नोट्स के दौरान ऐसे लिखना है, इंट्रोडक्शंस में ये चीज़ लिखना है कि ग्लूकोजेनेसिस क्या होता है, कहाँ पे होता है, इंट्रोडक्शंस में ये लिखना है। दूसरा चीज़ उनकी सब्सट्रेट क्या होता है, कहाँ कौन सी प्रोडक्ट से ग्लूकोज नॉन कार्बोहाइड्रेट प्रोडक्ट से ग्लूकोज बन रहा है, ये लिखना है। तो उसके बाद आपको ये डायग्राम बनाना है कि किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट जो सबस्ट्रेट है pyruvate को आ रहा है, तो पायरुवेट से फिर कैसे ग्लूकोज बन रहा है, ये लिखना है। ये डायग्राम मैंने समझाने के लिए आपको बताई थी। यदि आपको लिखना है बस ग्लाइकोलिसिस जो gluconeogenesis, आपको बस ये ये डायग्राम लिखना है, ठीक है। ये मैं समझाने के लिए बताई थी, ये नहीं लिखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको ये लिखना है ग्लूकोजेन gluconeogenesis की पाथवे क्या होता है। मैंने जो हैंड रिटन लिखा है ग्लाइकोलिसिस, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद ये लिखना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए सारे के सारे। फिर ये ये स्टेप्स बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये जो स्टेप्स लिखा है ना पायरुवेट से फॉस्फोइनॉल पायरुवेट आपको बनाना है, ये है ना, जो एंजाइम्स अलग अलग किस ऑर्गेनिज्म से अलग अलग था, ये भी थोड़ा लिख लेना चाहिए, ठीक है। फिर देखिए ये वाला, फिर ऐसे उसको लिखना है, ठीक है।
ये लिखना है, ये लिखना है, ठीक है, जैसे हमने बात किए थे। तो यहाँ पे भी ये दो इनहिबिटर की बात किए थे, ठीक है। I hope आपको वीडियो अच्छे से समझ में आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.